नमस्कार दोस्तों, मैं संतोष तिवारी आप सभी का स्वागत करता हूं मेरे YouTube चैनल जागो पर। दोस्तों, 27 जुलाई को मैंने एक वीडियो अपलोड किया था जिसमें मैंने Axis Bank के बारे में बताया था कि Axis Bank किस तरह से हमारे सेविंग अकाउंट से कॉन्सोलिडेटेड चार्जेस के नाम से illegal चार्ज डिडक्ट की थी। 23 जुलाई को illegal charges consolidated charges के नाम से डिडक्ट किए गए थे और जब मैंने Axis Bank को चेस किया, फोन किया, बात करी, 26 जुलाई के दिन 50% चार्जेस रिवर्स कर दिए गए और 50% चार्जेस रिवर्स नहीं किए गए थे। और मैंने ये भी बताया था कि मैंने इसके लिए nodal officer, principal nodal officer, RBI और भी बहुत सारे ऑफिसर्स को मैंने मेल किया था, क्योंकि ये चार्जेस इलीगल थे और बैंक हमारे सेविंग अकाउंट से illegal charges नहीं डिडक्ट कर सकती क्योंकि वो हमारे पैसे हैं। दोस्तों, मेल करने के बाद मेल का रिप्लाई बाद में आया। पहले जो चार्जेस डिडक्ट किए गए थे वो चार्जेस पहले हम सबसे पहले हमारे अकाउंट में क्रेडिट किए गए। मतलब जितने पैसे हमारे अकाउंट से कॉन्सोलिडेटेड चार्जेस के नाम से डिडक्ट किए गए थे वो सारे चार्जेस हमारे अकाउंट में रिवर्स किए गए। क्यों? क्योंकि वो चार्जेस इलीगल थे। और मैंने इसके पहले ही बताया था कि ये चार्जेस इलीगल है और कॉन्सोलिडेटेड चार्जेस के नाम से बैंक illegal charges हमारे तरीके सेविंग अकाउंट से नहीं कर सकती है। दोस्तों, मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जितने भी ईमेल आईडी हैं Principal Nodal Officer के, Nodal Officer के, Axis Bank के, वो सारे मैं दूंगा। और अगर आपके पैसे रिवर्स नहीं हुए हैं आप उनको मेल करें और उन्हें बताएं कि हमारे पैसे हमारे अकाउंट से, सेविंग अकाउंट से जो कॉन्सोलिडेटेड चार्जेस के नाम से जो पैसे डिडक्ट किए गए हैं उसका रीजन क्या है। बैंक तो रीजन प्रोवाइड नहीं कर रही है क्योंकि बैंक के पास अपडेट ही नहीं है। अगर बैंक के पास अपडेट नहीं है तो उसका जवाब कौन देगा? उसका जवाब देगा nodal officer, principal nodal officer, RBI, circle head, सभी जवाब देंगे उसका। और they are bound, वो बाउंड है जवाब देने के लिए क्योंकि वो पैसे हमारे हैं। और मैंने इससे पहले ही बताया था कि हमारे सेविंग अकाउंट से अगर एक रुपये भी कटते हैं मैं बर्दाश्त नहीं करूंगा। हमारे सेविंग अकाउंट में अगर एक रुपये भी कटते हैं मैं बर्दाश्त नहीं करूंगा और हमें बर्दाश्त नहीं करनी चाहिए। तो अगर आपके अकाउंट से कॉन्सोलिडेटेड चार्जेस के नाम से 23 तारीख को, 23 जुलाई को अमाउंट डिडक्ट किए गए हैं और 26 तारीख को 50% चार्जेस रिवर्स किए गए हैं, बाकी चार्जेस अगर रिवर्स नहीं हुए हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो भी ईमेल आईडी दे रहा हूं उन सभी को आप मेल करें।
दोस्तों, आजकल हमारे सभी किसी के पास में स्मार्टफोन है, तो ईमेल आईडी करने की करने के लिए हमें साइबर कैफे या किसी जगह पे जाने की ज़रूरत नहीं है। मेल आईडी कॉपी पेस्ट करें और अपने illegal charges के बारे में वहां बताएं, और मैं एश्योरेंस देता हूं कि आपके जो चार्जेस इलीगल तरीके से काटे गए हैं वो रिवर्स होंगे। अगर फिर भी नहीं होते हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं और मैं आपके तरफ से मेल आईडी मेल लिखूंगा। आप मुझे सभी जानकारी दें और मैं आपके तरफ से मेल लिखूंगा और मैं एश्योरेंस देता हूं आप सभी के पैसे मैं रिवर्स करवाऊंगा। दोस्तों, अगर ये वीडियो सही लगी हो, आपको जानकारी सही लगी हो तो इसको शेयर करें, लाइक करें और अगर आपके पैसे रिटर्न नहीं हुए हैं तो मुझे कमेंट करके बताएं ताकि मैं आपको हेल्प कर सकूं किस तरह से आपकी charges, consolidated charges, illegal consolidated charges, consolidated charges refund होगी। आज के लिए इतना ही, नमस्कार।